इंडिया की लार्जेस्ट लर्निंग प्लाटफॉर्म अनकाडमी लेकर के आई है आपके लिए अनकाडमी प्लस प्रोग्राम जिसमें अगर आप लेते हैं अगर आप इसको जॉइन करते हैं तो आपको यह सब फीचेस मिल जाएंगे जो की आपकी स्क्रीन पर दिख रहे हैं स्टडी मेटेरियल यानि पीडिया फॉर्मेट में जो भी चीज़े होंगी मिल जाएंगी एंसर राइटिंग सेसंस मिलेंगे और मेंडर्शिप एंड गाइडेंस भी आपको यहां पर मिल जाएगा साथी साथ आपको यहां पर एक और चांस मिल रहा है जो की है लाइव एक लाइव एक्जाम आप 29 नवंबर को सुबह 11 बज़े लगा सकते हैं कौन-कौन से लोग लगा सकते हैं एंडी ए एयर फोर्स नेवी के कैंडिडेट साथी साथ हैं जो लोग सेडी एस एफकेट या फिर सी एपी एफ की तयारी कर रहे हैं वो सबी लोग और यहां पर रैंकि टीचर हैं यहां से आप अपने स्क्रिण पर देख रहे हो स्लाइड में घुमा रहा हूं देखते जाओ उसके बाद अगर आप जाना चाहते हो सब्सक्रिप्सन लेना चाहते हो तो यह देखो सबसे पहले तो आपको डिस्क्रिप्सन में दिए गया लिंक के तुरू डाउन और हमार जीरो सेवैन अगर वो डालते हो तो आपको 10% का डिसकाउंट भी मिल जाएगा आगे देख़ो प्रोसिट्टू कैसे हो आप सब लोग ठीक होंगे मैं हूँ अभी सीक और आप देखना सुरू कर चुके हैं स्टडी विद अभी सीक गाइस इस वीडियो में बात करने वालों हूँ इंडियन एर फोर्स एक्जाम रिजल्ट 2020 के बारे में आखिर कब आ रहा है रिजल्ट बहुत सारी थियूरी आप अगर कॉल करेंगे अगर आपने करा होगा और अगर आपको वो डेट बता देते हैं तो बहुत अच्छी बात है बहुत लगी हो आप क्यूंकि मैंने कॉल किया उन लोगों के पास तो उन्होंने ये नहीं बोला मुझ से कि कब रिजल्ट आएगा किस डेट तक रिजल् करने को नहीं मिलेगी तो मुझे ये चीज़े बताई गई अब आप में से किसी ने कॉल कर आओगा तो आपको क्या बताया गया वो आप कमेंट सेक्सन में बता सकते हो लेकिन यहां पर जो थियोरी चल रही है कि 26 को आ सकता है 26 आज है उसके बाद 28 को आ सकता है या फिर 30 वहां पर भी कुछ चीज़े मैंने देखी तो इसके according कब आ सकती है result गईस देखो यह मैं clear नहीं बोल सकता हूं कि इस टाइम तक मैंने वैसे भी आपको बताया था कि 25 तक अगर result नहीं आती अपकी तो फिर उसके बाद last week of November में किसी भी दिन result रिलीज करी जाएगी लेकिन 26 26 और 30 बोल देना बहुत ही यह एक टरिके से ऐसा होगा कि आपको जानते नहीं हो लेकिन टुका मार सकते हो तो अगर मैं बोलू तो आज ही result आ सकता है हो सकता है आज जी जीवनिंग में आपको रिजल्ट मिल जाए ऐसा हो सकता है कि कल रिजल्ट मिल जाए आपको ट्वीट को result मिल जाए, 29th को result मिल जाए, या फिर 30th of November को भी result आपको मिल सकता है, तो ये इन दिनों में result आपका release हो जाएगा, अब रही बात, first week of December की तो देखो भाई, ये चीज़े क्यों हो सकते हैं, first week of December, अगर आपने exam 8 को ले लिया, तो आप 20 दिनों का time लेते हो, तब भी 28th होता है, अगर आप बहुत लंबा time लोगे, एक महीने का time लोगे, फिर आप 8th of December को release कर सकते हो, लेकिन अगर इतना time वो लोग लेते हैं, तो फिर बाकी सब selection procedure जो है, उसमें काफी delay होगी, तो मेरे recording जो result है, वो अब आपका कभी भी आज भी हो सकता है, कल भी हो सकता है, या उसके अगले दिन भी release करा जा सकता है, ऐसी चीज़े हैं, और CASB को अगर आप कॉल करोगे, तो आपको ऐसी ही चीज़े बताई जाएंगी, कि कुछ भी clear नहीं है, आपको जो भी update दी जाएगी, वो website पर ही दे जाएगी, तो आप touch में रहें website के, तो इस तरीके से चीज़े हैं, जो कि मुझे लगा कि मुझे आपसे share करनी चाहिए, क्योंकि मैंने बोला था कि 25th को result आ सकता है आपका, इसलिए मैंने ये वीडियो आज यानि 26th को बनाई, ठीक है, ये चीज़ clear है, बाकि अगर आपको क्या लगता है, आपने अगर बात की CASB में, तो आपको क्या जवाब मिला, वो जरूर बताएगा मुझे comment section में comment करके, साथी साथ एक और चीज़ बता दो, कि जो ये new notification है, इसके लिए वो भी release करने है, और मुझे जहां तक उम्मीद है कि 10 December तक इसके लिए notification भी release किये जा सकते हैं, ये मेरी एक prediction है, और navy के registration का है, अगर आप अपने राज्य में हैं और आपके राज्य में rally निकली हुई है, तो आप जरूर उसके लिए apply करिएगा, तो इस वीडियो में यहीं बात करनी थी, I hope कि आप लोग इस वीडियो को देखने के बाद अपना comment session में comment करके बताएंगे कि आपने बात की थी या